जय हिंद दोस्तों, Rakshit khanna के इस चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के कुछ सैनिक समाचार है। दोस्तों कुछ सैनिक समाचार बताने के बाद मैं आपको कल का Result भी बताऊंगा, जो मैंने पूछा था कि 15 दिसंबर तक क्या गवर्नमेंट OROP 2 या फिर Arrear दे देगी या नहीं देगी। दोस्तों काफ़ी पेंशनर्स ने मुझे कमेंट किया और मेजोरिटी के हिसाब से मैं आपको बताऊंगा कि क्या Result है, क्या हमें 15 दिसंबर तक आपकी राय के अनुसार क्या गवर्नमेंट हमें OROP 2 या Arrear देगी या नहीं देगी। सबसे पहले दोस्तों हम सैनिक समाचार जान लेते हैं आज के। आज से स्पर्श आउटरीच का कार्यक्रम शुरू। 13 और 14 दिसंबर 2022 को डीपीटीआई ऑडिटोरियम पीसीडीए pension प्रयागराज में आयोजन शुरू। स्पर्श से जुड़ी समस्याओं का तुरंत निवारण किया जाएगा। दोस्तों जैसा आपको पता है कि पीसीडीए ने कभी एक छोटी सी इंफॉर्मेशन दी थी कि एक आउटरीच प्रोग्राम आयोजन हो रहा है और दोस्तों ये होना था आज और कल में। तो दोस्तों ये स्टार्ट हो चुका है। जो प्रयागराज के आसपास एरिया में जो लोग रहते हैं वो जा सकते हैं इस आयोजन में। जो भी उनको स्पर्श से रिलेटेड कोई दिक्कत है वो अपनी सॉल्व करवा सकते हैं वहीं। दोस्तों इसमें पेंशनर्स, फैमिली पेंशनर्स अपनी update, bank passbook, Aadhaar card, PAN card और पहले पूर्व में मिले प्रपत्रों को ले जाना सुनिश्चित करें। यानी जो पीसीडीए या फिर स्पर्श के थ्रू कोई कॉरेस्पॉन्डेंस हुआ होगा उसके कोई आपके पास पत्र है तो वो भी आप ले जा सकते हैं। टाइमिंग है दोस्तों 10:30 से सुबह और शाम 4 बजे तक। दूसरा पॉइंट देखिए, डीएससी में री एनरोलमेंट एक्स एनसीओज और ओआरस की भर्ती है दोस्तों। और दोस्तों ये है 4 जनवरी 2023 को। ये है artery centre Nashik road camp में। तीसरा पॉइंट देखिए, 1 जनवरी 2023 से एनुअल रिन्यूअल पॉलिसी होगी खत्म। कैंटीन स्मार्ट कार्ड धारकों को साल में एक बार अपना सीएसडी स्मार्ट कार्ड रिन्यूअल कराने की जरूरत अब नहीं होगी। जैसा दोस्तों आपको पता है कि जो सीएसडी स्मार्ट कार्ड धारक हैं वो हर एक साल अपना रिन्यूअल कराते थे स्मार्ट कार्ड को। दोस्तों जैसा आपको पता है कि कुछ दिन पहले एक ऑर्डर आया था जिसमें ये लिखा हुआ था कि अब जो सीएसडी स्मार्ट कार्ड के धारक हैं उन्हें अब हर एक साल अपना कार्ड रिन्यू नहीं कराना पड़ेगा। तो दोस्तों इसकी जो इफेक्टिव डेट है वो शुरू होगी 1 जनवरी 2023 से, यानी जनवरी 2023 से पीसीडीए स्पर्श यूआरसी के द्वारा ही सीएसडी स्मार्ट कार्ड का काम संचालित होगा। आगे समझते हैं दोस्तों, चौथा पॉइंट देखिए। दोस्तों जैसा आपको पता है कि अभी चुनाव हुए थे, आप जैसा आप जानते हैं कि गुजरात में भी हुए थे और हिमाचल प्रदेश में भी हुए थे। हिमाचल में कुर्सी संभालते ही एक्शन मोड में सीएम सुखविंदर सिंह सुक्खू, उन्होंने पहले ही दिन 11 बड़े फैसले लिए। जैसा दोस्तों आपको पता है कि कांग्रेस की जीत हुई थी हिमाचल प्रदेश में, तो जैसे ही सीएम सुखविंदर सिंह सुक्खू ने कदम रखा, जैसे ही उन्होंने अपने काम पर आए, वैसे ही उन्होंने 11 बड़े फैसले लिए पहले ही दिन में। हिमाचल भवन, सदन और राज्य अतिथि गृहों में ठहरने पर मंत्रियों और विधायकों को किराए में अब छूट नहीं मिलेगी। पहले 200 रुपये प्रति कमरा, अब 1200 रुपये प्रति कमरा चुकाना होगा मंत्रियों को। दोस्तों ये बहुत अच्छा कदम उठाया है सीएम सुखविंदर सिंह सुक्खू ने, यानी जो मंत्री हैं, जो विधायक हैं, पहले वो पर कमरे के 200 रुपये देते थे, क्योंकि वो मंत्री हैं, विधायक है। लेकिन इन्होंने क्या किया, अब वो दो सौ रुपये नहीं देंगे, अब वो देंगे बारह सौ रुपये, यानी जो आम जनता जो भुगतान करती है उसके अकॉर्डिंग ही ये भी भुगतान करेंगे जो मंत्री या विधायक है। सबसे अच्छा था कदम। आगे समझिए दोस्तों, पांचवा पॉइंट, सुखविंदर सिंह सुक्खू जी ने कहा कि पहली कैबिनेट बैठक में पुरानी pension योजना लागू करने की मंजूरी पर काम करेंगे। यानी जो इनकी सरकार है वो पुरानी pension स्कीम को लागू करेगी, यानी पुरानी pension जो स्कीम है उस पर लागू करने का काम करेगी। यह भी बहुत अच्छा कदम है दोस्तों हिमाचल प्रदेश के लोगों के लिए। लास्ट पॉइंट देखिए दोस्तों, जो कल मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था और बहुत से पेंशनर्स ने मुझे कमेंट किया। दोस्तों सबसे पहले आप सबको बहुत बड़ा thank you कि आपने कमेंट किया, अपनी राय रखी और काफ़ी मेजोरिटी में मेरे पास कमेंट आए। OROP 2 और एरियर पर सर्वे जो मैंने कल किया था, 75% से 90% पेंशनर्स ने कहा कि 15 दिसंबर 2022 तक OROP 2 और एरियर नहीं मिलेगा। काफ़ी मात्रा में दोस्तों पेंशनर्स ने मुझे कल कमेंट किया और दोस्तों ये परसेंट थी 75 से 90%। उन्होंने कहा कि 15 दिसंबर 2022 तक OROP 2 arrear नहीं मिल पाएगा और आगे जा सकता है। 10 से 35% पेंशनर्स ने कहा कि मिल जाएगा और 10 से 35% पेंशनर थे जिन्होंने कहा कि 15 दिसंबर से पहले या 15 दिसंबर तक OROP 2 arrear मिल जाएगा। कोई चमत्कार ही 15 दिसंबर 2022 तक OROP या फिर एरियर दिलवा सकता है। और दोस्तों एक पेंशनर थे जिन्होंने ये लिखा कि कोई चमत्कार यानी कोई मिरेकल ही है जो हमें 15 दिसंबर 2022 तक OROP 2 या फिर एरियर दे दे गवर्नमेंट की तरफ से। और मेरा भी अनुमान था कि शायद हमें 15 दिसंबर 2022 तक OROP 2 या फिर एरियर नहीं मिले और ये टाइम और आगे जा सकता है। काफ़ी पेंशनर्स ने दोस्तों अपनी राय के अनुसार, अपनी मेजोरिटी के अनुसार ये कमेंट किया। दोस्तों I hope कि आप ये समझ गए होंगे जो मैंने आपको पॉइंट समझाए। इसके रिगार्डिंग अगर आपके भी कोई कमेंट है, आपके भी कोई क्वेश्चन है तो आप मुझे नीचे कमेंट कर सकते हैं। वीडियो आपको अच्छा लगता है वीडियो को लाइक करें और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you so much.